नमस्कार दोस्तों राजेश जैन मोटर पर आई है जंबो टैर्स यानि की मॉस्टर टैर के साथ बहुत शानदर गाड़ी इस गाड़ी की पूरी डीटेल देंगे पहले देखते हैं गाड़ी का वॉकरॉंड वीडियो तो दोस्तों आज हम इस गाड़ी के बारे में आपको पूरी डीटेल प्राइस बगयरा बताते हैं फिर रिक्वेस्ट कर रहा हूं प्लीज अभी कॉल मत करें ना पहले पूरे वीडियो और उसकी डीटेल समझ लें आपको दोस्तों ये गाड़ी हम को औरडर किया था मिस्टर करमदीब सिंग गोहिल जी जो की पालिताना गुजरा से हैं वो राजेश्ट्यान मोटर को बहुत देर से फॉलो कर रहे थे तो जब उनका मन बना तो उन्होंने एडवांस डाल दिया और हमने काम स्टार्ट कर दिया करमदीब गोहिल जी की चुएस थी सिंपल सोबर यानि क कोई उस पर फालतू स्टिकर वर्क ना हो जगा जगा पर डवल टोनिंग कलर ना हो तो आपन फ्रंट से बताते हैं आपको तो उनकी चुएस पर आपने जो उसकी हैड़ लाइट ग्रिल है एंगरी वर्ड है एड़ लाइट ग्रिल रखी है लेकिन यहाँ पर उन्होंने जर ग्रिल भी लगाते हैं मोस्ट रॉनिंग हमारी एंग्री वर्ड रही आज तक और बंपर उनकी चुएस थी मुस्टैच बंपर और मुस्टैच बंपर ही चल रहा है कुछ कुछ गाडियों में कस्टमर की जुरूर चुएस आती है कि यह बार लाइट ना हो सिंपल बंपर हो बीच में रसी हो लेकिन करमदीब गोहिल जी की चुएस थी मुस्टैच हो लेकिन उपर फौग लेंपना हो छोटी सी एक बार लाइट आप उपर लगा देना राजिश भाई तो यह गाड़ी का फ्रंट हो गया तो दोस्तों यह जीवस हम बनाते हैं मंडी डबवाली सिरसा जिला हरियाना में हमारी कोई और ब्राच नहीं है तो टायर आप देश सकते हैं काफी देरवाद वीडियो आई है मौस्टर टायर के साथ यानि कि जो टायर हम लगाते हैं सबसे बड़ा यह टायर होता है लेकिन दोस्तों मैंने करमदीब गोहिल जी को भी बता दिया था हर कस्तमर को बताता हूं कि गाड़ी इसमें थोड़ा बहुत शेकर हिलता है वाइबरिट करता है लेकिन कई लोगों की च्वैस होते हैं वी राजेश भाई हमको तो 20-30 किलोमेटर चलाना है टायर हमको बढ़ाई ल करक नहीं है और यहां पर जरूर एक छोटा सा हमने फॉग लेंप मडगार्ट पर उनकी च्वैस पर लगाया है मॉस्टर टायर के साथ दोस्तों अलॉई भी नहीं आता खाली रिम आती हैं तो यह तो होगे उनके टायर की बाद दोस्तों हम गाड़ी और पर बनाती हैं मेरे हर वीडियो बताने में बाद भी लोगों के वही कॉस्टन आ रहे हैं कि राजिश भाई रैड़ी गाड़ी चाहिए दोस्तों प्लीज इस चीज़ का ध्यान रखें आपको पहले और करना होगा 45 डेस का आपको टाइम देना पड़ेगा अडवांस आपको डालना पड़ेग तो दोस्तों ज्यादा सैसरी तो नहीं है साइड में आप देख सकते हैं कि एक डमी टैलीफोन जो आर्मी में तो हलांकि यूज होता था करमदीब गोहिल जी जो पाली ताना ये गाड़ी जा रहा है उन पे हमने लगाया है और दोस्तों आपको गाड़ी देने का जुरूरत नहीं है मैं हर वीडियो में क्लियर करता हूं और कस्टमर की अगर कोई इनोबा है यह सुमो है इन गाड़ीों को हम जीप नहीं बना सकते लोग पूछते कि राजवश्य उसको जीप में करवट कर दोगे स्कॉर्पियों को जीप बना दोगे नहीं गाड़ी हमारा आपकी स्टेट के लिए नोसी डॉकुमेंट हम सब क्लियर देंगे आपको गाड़ी का डिजाइन सेलेक्ट करना है और अडवास डालना है और गाड़ी का फिफ्ट अलॉइवील है जो वह रिवॉल्विंग है अपनी अपनी चॉयस अभाई कस्टमर जैसा बोलता हमको बना नहीं है पीछे बलोरो लाइट उनकी 24 सी और बाकिया आप देख सकते हैं रूटीन सेसरी जो पीछे का जरीकेन हो गया या टोइंग होगी बैक लाइट होगी डमी एंटीना हो गया यह चीज़े इसमें लगी हुई है दोस्तों मैंने आपको बताया कि गाड़ी हमारा गाड़ी और दोस्तों पॉरानी गाड़ी को हम सक्रैप कर देते हैं उसका बोढडी सक्रैप, इंजिन सक्रैप, टायर सक्रैप, बैटरी रिडियेटर सक्रैप बॉड़ी हम राजेश चैन मोटर में नहीं बनाई जाती है पूरी बॉड़ी हैवी शीट के हम साथ दोस्तों बनाते है उसके बाद इंजिन इसमें हम लगा देते हैं महेंदरा बलोरो का टर्बो डियाई डीजल इंजिन जो कि लगबग ये टायरों में 10 का माईलेज मिनी मॉस्टर में 12 का माईलेज और और रोड टायर में 14 का माईलेज देता है हमारी हर गाड़ी दोस्तों पावर स्टेरिंग, पावर ब्रेक, पावर कलच के साथ होती है और माईलेज के बाद आगे बाद करते हैं गाड़ी की छत हम हर गाड़ी के साथ देते हैं, योड़ियोज में ज़्यादा ओपन में बनाता हूँ, वीडियो ओपन में ज़्यादा अच्छी बनती है, लेकिन गाड़ी हमने लोड करनी होती हैं, तो उसे एक या दू दिन पहले हम इसकी छत लगा देते हैं, च्छत में भी एक दोस्त डिजाइन आते हैं आपने मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं प्लेन स्पेर भी आ जाती है और कुछ कस्टमर पसंद करते हैं पीछे से जूकी हुई वह आपकी चुएसा उसमें रेट का कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला प्राइस की बात कर ल जाता है यानि कि साड़े चार चार साथ से स्टार्टिंग प्राइस कह सकते हैं अगर आपका बजट दोस्तों फोर थर्टी फोर फोर्टी भी है तो हमारे पास उस रेंज में गाड़ी नहीं होती एसी लगवाएंगे तो फोर सिक्ष्टी से और प्राइज आप हो जाएगा ये में गिलास मेरी जादातर गाड़ियों में आप देखेंगे कि पूरा प्लेन में गिलास होगा लेकिन जो ओरिजिनल विली आती थी दोस्तों उसमें ये पार्टीशन वाला गिलास होता था बाकी विली साइड में एम्बोस किया हुआ है कोई यहाँ पर बॉनट पे स्ट स्टिकर नहीं है कोई यहाँ पर फाल्तू स्टिकर वाजी नहीं की गई और अगर आप मानेंगे तो मेरी च्वास जो खुद परसनल है वो भी सिंपल सोबर गाड़ी ही है मैं भी अगर गाड़ी रखूं वाकि चला चला के भाही इन से मन बर जाता है जीप अगर मैं रखू तो उसमें कोई बार लाइटे नहीं होंगी कोई यहाँ पर लैंप नहीं होंगे बड़े बड़े क्योंकि जीप चलाने का मज़ा सिंपल और सोबर में है कुछ सवालों के जबाब जो हर वीडियो में बताए जाते हैं लेकिन कॉल और वार्टसप पे आप लोग द्वारा ज कर देंगे जैसे जैसे इस गाड़ी का काम होता जाता है हम कस्टमर्स को फोटो वीडियो बेहते रहते हैं उसका कारण यह होता है दोस्तों कि कस्टमर को भी यकीन हो जाता है कि भाई हमने अगर पैर्मेंट डाला है तो हमारा गाड़ी रेडी हो रहा या नहीं हो रहा अग 50,000 आप डालते हो पेंटिंग टाइम में और जो बाकी का पेमेंट बज जाता है दोस्तों वह गाड़ी जब कंप्लीट हो जाती है यानि कि लोडिंग टाइम पे आपको बाकी पेमेंट डाला होता है अब मैं दिखाता हूं इस गाड़ी का एंटीर पार्ट दोस्तों गाड़ पुरानी हैं लेकिन बहुत अच्छी कंडिशन की कारों की सीटे हम लेके आते हैं फिर उनकी पोस्टिंग गयरा करते हैं तो अंदर से आप देख सकते हैं जो वील होता है स्पोर्स टेरिंग वील लगाते हम हर गाड़ी में और करमदीब गोहिल जी की गाड़ी में जो लेकिन अभी भी कुछ लोगों में डाउट हो जाता है कि राजेश पही हम पेमेंट कैसे डाले आप हमारे से 1000 किलो मेटर 2000 किलो मेटर हो तो दोस्तों आप विश्वास रखें बहुत से सालों से हम यह ऑल लाइन और पे ही गाड़ियां बना रहे हैं पैसा आपका कहीं नहीं को दे दिया यह प्यार और विश्वास बहुत से सालों से हमने कमाया है तो आप वे पिकरों के अड़वास डाल सकते हैं उसके आपको अपडेट मिलती रहेगी हाँ दोस्तों एक चीज और है कि मैं अलेक्ट्रिक वीकल नहीं बनाता है इन दोनों कॉल आती है राजेश है एक तो इसकी मैंटिनस ने आती दूसरा हमें मिल बहुत अच्छी कंडिशन की जाती हैं तीसरी बात मालो सालों बाद को या आपको लगता है कि कोई दिक्क्त आती है एंजन में चोटी मोटी यह बड़ी भी आती है तो यह लोकल वाक्शाफ में छोटे चोटे शहरों में भी बलोरुक इंजन का काम हो जाता और बहुत कम रेट में हो जाता है आगे आ जाती है दो क्वेस्चन ओर आते हैं फोर वाई-फोर और आटोमेटिक ट्रांसमिशन यह गाड़िया हम बनाते है टूविल में फोर वाई-फोर बनवानी है अच्छा ट्रांसमिशन लगाके अ सब कप्लीट हो जाता है तो दोस्तों यह गाड़ी बना था करमदीप सिंग गोहिल जी पालिताना गुजरात से ऑनलाइन ओडर किया था और भी बहुत सारी गाड़ियां जो इसी राजेश्चेयन मोटर को देख के ऑनलाइन ओडर हुई थी अलग लग स्टेट से भारत के हर कोने से वो रेडी हो रही है जल्द उनके वी वीडियो लेकर आएंगे तो आप अपना प्यार और बेश्वास यूँ ही बनाए रखें चोकि गाड़ियां तो उतने नहीं बिकती ना जितने लोग वीडियो देखते हैं शेयर करते हैं तो उनको भी मेरा बहुत बहुत धन्य शेयरवाद है कि उनकी वज़ा से ही मैं यह जीव का काम कर रहा हूं और बेच पा रहा हूं तो आप अपना शेयरवाद और प्यार इसी तरीके से बनाए रखें नमस्कार जैहिंद जैवारत